जय श्री Khatu Shyam Ji रीसा। आप सभी का हमारे YouTube channel Kusum Deora पर हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। आज हम आप सभी श्री श्याम जी के भक्तजनों को श्री Khatu Shyam Ji के मंदिर एवं श्री श्याम कुंड के दिव्य एवं भव्य पवित्र स्थल के दर्शन कराते हैं। बाबा श्याम ने लीला रचकर स्वयं के शीश को वर्तमान में जहां श्याम कुंड है वहां पर अवतरित किया। श्याम कुंड के बारे में मान्यता है कि जहां बाबा का शीश जिस धरा पर अवतरित हुआ था उस स्थान पर श्याम कुंड के नाम से जाना जाता है, जिसके अमृत जल के आचमन या स्पर्श मात्र से सभी भक्तों की मनोकामनाएं पूर्ण होती है। ऐसी मान्यता है कि श्याम कुंड में यदि कोई भक्त सच्चे मन से डुबकी लगाता है तो उसके सारे पाप कट जाते हैं और बाबा का आशीर्वाद उसे प्राप्त होता है। श्याम कुंड दो भागों में विभक्त है, महिला और पुरुष। ऐसी मान्यता है कि श्री श्याम कुंड प्राचीन समय में रेत का टीला हुआ करता था। उस टीले के आसपास ईदा जाट की गायें चरने के लिए आया करती थी। टीले के ऊपर एक आग का पौधा भी था। टीले के पास आते ही गाय स्वतः ही दूध देने लग जाती थी। ईदा जाट रोज इस प्रक्रिया को देखता था। उसे इस बात का आश्चर्य हुआ कि गायें उस स्थान पर जाते ही कैसे दूध देने लगती है। रात को ईदा जाट को स्वप्न में दिखाई दिया कि वहां दूध पीने वाला कोई और नहीं, श्री श्याम ही है। श्री श्याम ने उससे कहा कि राजा से कहकर उस स्थान की खुदाई करवाओ, तुम्हें उस स्थान पर मैं मिलूंगा जो कलयुग में shyam baba के नाम से पुकारे जाएंगे। अगले रोज राजा के कहने पर उस स्थान की मिट्टी को हटाया गया और वहां पर श्री shyam baba की मूर्ति टीले से निकाली गई। आज मूर्ति की पूजा होती है और वहां जो कुंड बनाया गया उस कुंड को श्याम कुंड के नाम से पुकारा जाता है। Khatu Shyam Ji Rajasthan राज्य के सीकर जिले का एक महत्वपूर्ण कस्बा है, जहां पर बाबा श्याम का विश्वविख्यात प्रसिद्ध मंदिर है।
बाबा Khatu Shyam Ji का संबंध महाभारत कालीन बताया जाता है। कथाओं में Khatu Shyam Mandir का इतिहास हजारों साल पुराना है। यह मंदिर करीब एक हजार साल पुराना है, जिसे 1720 में अभय सिंह जी द्वारा मंदिर का पुनर्निर्माण कराया गया था। इस मंदिर में भीम के पुत्र एवं घटोत्कच के तीनों पुत्रों में से ज्येष्ठ पुत्र बर्बरीक के सिर की पूजा होती है, जबकि बर्बरीक के धड़ की पूजा हरियाणा के हिसार जिले के एक छोटे से गांव शाहहड़वा में होती है। श्री Khatu Shyam Ji का बाल्यकाल में नाम बर्बरीक था। उनकी माता, गुरुजन एवं रिश्तेदार उन्हें इसी नाम से जानते थे। श्याम नाम उन्हें Krishna ने दिया था। इनका यह नाम इनके घुंघराले बाल होने के कारण पड़ा। बाबा श्याम को shyam baba teen Baan Dhari, neele ghode ka Sawaar, Lakhdaatar, Haare Ka Sahara, Sheesh Ka Daani, Morwinandan, खाटू श्याम वाला, Khatu Naresh, श्याम धणी, Kalyug Ka Avtaar, Kalyug Ke Shyam, Deeno Ka Nath आदि नामों से भी पुकारा जाता है। भक्तों की मान्यता रही है कि बाबा से अगर कोई वस्तु मांगी जाती है तो बाबा लाखों बार देते हैं, इसीलिए उन्हें Lakhdaatar के नाम से भी जाना जाता है। बाबा हमेशा मयूर के पंखों से बनी हुई छड़ी रखते हैं, इसीलिए इन्हें मोर छड़ी वाला भी कहते हैं। युद्ध के बाद बर्बरीक द्वारा पांडवों के अभिमान का मर्दन हुआ और उसके बाद उनके शीश को रूपवती नदी में प्रवाहित किया गया। शीश बहता हुआ खाटू नामक गांव में पहुंच गया। इसके बाद रूपवती नदी सूख गई और बर्बरीक का शीश वहीं दबा रह गया। उसके कई वर्षों बाद राधा नामक एक गाय थी, वह दूध देने में असमर्थ थी, इसी कारण उसके मालिक ने उसे छोड़ दिया। गाय घूमते हुए उस स्थान पर पहुंची जहां बर्बरीक का शीश दफन था। वहां पहुंचते ही उसके थनों से दूध बहने लगा, जिसके बाद खाटू के राजा को जब इस बात का पता चला तो वे स्वयं वहां गए और वहां खुदाई करके उन्हें एक शीश दिखा, जिसके पश्चात आकाशवाणी हुई कि यह ज्येष्ठ घटोत्कच पुत्र बर्बरीक का शीश है, जिसे श्री Krishna चंद्र द्वारा उनके श्याम नाम से पूजे जाने का वर है। ये कलयुगी Krishna है, इनके लिए विशाल मंदिर का निर्माण करवाओ। आकाशवाणी के कुछ दिनों बाद मंदिर का निर्माण शुरू हुआ और देव उठनी एकादशी के दिन बर्बरीक के उस शीश की स्थापना मंदिर में हुई और वे बर्बरीक से खाटू श्याम बन गए।
इसी कारण देव उठनी एकादशी के दिन बाबा श्याम का जन्म उत्सव मनाया जाता है। Khatu Shyam Ji ने द्वापर युग में श्री Krishna से वरदान प्राप्त किया था कि वे कलयुग में उनके नाम श्याम से पूजे जाएंगे। श्री Krishna बर्बरीक के महान बलिदान से काफी प्रसन्न हुए और वरदान दिया कि जैसे जैसे कलयुग का अवतरण होगा तुम श्याम के नाम से पूजे जाओगे। तुम्हारे भक्तों का केवल तुम्हारे नाम का सच्चे दिल से उच्चारण मात्र से ही उद्धार होगा। यदि वे तुम्हारी सच्चे मन और प्रेम भाव से पूजा करेंगे तो उनकी सभी मनोकामना पूर्ण होगी और वे सभी कार्य में सफल होंगे। श्री shyam baba की अपूर्व कहानी मध्यकालीन महाभारत से आरंभ होती है। वे पहले बर्बरीक के नाम से जाने जाते थे। वे अति बलशाली गदाधारी भीम और माता अहिल्यावती के पौत्र हैं। बाल्यकाल से ही वे बहुत वीर और महान योद्धा थे। उन्होंने युद्ध कला अपनी मां तथा श्री Krishna से सीखी। महादेव की घोर तपस्या करके उन्हें प्रसन्न किया और तीन अमोघ बाण प्राप्त किए।
इस प्रकार teen Baan Dhari के नाम से प्रसिद्ध नाम प्राप्त किया।
दुर्गा ने प्रसन्न होकर उन्हें धनुष प्रदान किया, जो उन्हें तीनों लोक में विजयी बनाने में समर्थ था। महाभारत का युद्ध कौरवों और पांडवों के मध्य अपरिहार्य हो गया था। यह समाचार बर्बरीक को प्राप्त हुए तो उनकी भी युद्ध में सम्मिलित होने की इच्छा जागृत हुई। जब वे अपनी मां से आशीर्वाद प्राप्त करने पहुंचे तब मां को हारे हुए पक्ष का साथ देने का वचन दिया। वे अपने नीले रंग के घोड़े पर सवार होकर तीन बाण और धनुष के साथ कुरुक्षेत्र की रणभूमि की ओर चल पड़े। सर्वव्यापी श्री Krishna ने ब्राह्मण भेष धारण कर बर्बरीक का भेद जानने के लिए उन्हें रोका और उनकी बातों को सुनकर उनकी हंसी उड़ाई कि वह मात्र तीन बाण से युद्ध में सम्मिलित होने आए हैं। ऐसा सुनकर बर्बरीक ने उत्तर दिया कि मात्र एक बाण शत्रु सेना को परास्त करने के लिए पर्याप्त है और ऐसा करने के बाद बाण वापस तूणीर में ही आएगा। यदि तीनों बाणों को प्रयोग में लिया गया तो पूरे ब्रह्मांड का विनाश हो जाएगा। यह जानकर भगवान Krishna ने उन्हें चुनौती दी कि इस वृक्ष के सभी पत्तों को वेध कर दिखलाओ। वे दोनों पीपल के वृक्ष के नीचे खड़े थे। बर्बरीक ने चुनौती स्वीकार की और अपने तूणीर से एक बाण निकाला।
और ईश्वर का स्मरण कर बाण को पेड़ के पत्तों की ओर चलाया।
बाण ने क्षण भर में पेड़ के सभी पत्तों को वेध दिया और श्री Krishna के पैर के इर्द गिर्द चक्कर लगाने लगा।
क्योंकि एक पत्ता उन्होंने अपने पैर के नीचे छुपा लिया था। बर्बरीक ने कहा कि आप अपने पैर को हटा लीजिए, अन्यथा ये बाण आपके पैर को भी वेध देगा। तत्पश्चात श्री Krishna ने बालक बर्बरीक से पूछा कि वह युद्ध में किस ओर से सम्मिलित होगा। बर्बरीक ने अपनी मां को दिए वचन को दोहराया और कहा, युद्ध में जो पक्ष निर्बल और हार रहा होगा उसी को अपना साथ देगा। श्री Krishna जानते थे कि युद्ध में हार तो कौरवों की निश्चित है और इस कारण अगर बर्बरीक ने उनका साथ दिया तो परिणाम गलत पक्ष में चला जाएगा। अतः ब्राह्मण रूपी श्री Krishna ने वीर बर्बरीक से दान की अभिलाषा व्यक्त की। बर्बरीक ने उन्हें वचन दिया और दान मांगने को कहा। ब्राह्मण ने उनसे शीश का दान मांगा। वीर बर्बरीक क्षण भर के लिए अचंभित हुए, परंतु अपने वचन पर अडिग रहे। वीर बर्बरीक बोले, एक साधारण ब्राह्मण इस तरह का दान नहीं मांग सकता है। अतः ब्राह्मण से अपने वास्तविक रूप से अवगत कराने की प्रार्थना की। ब्राह्मण रूपी श्री Krishna अपने वास्तविक रूप में आ गए। श्री Krishna ने बर्बरीक को शीश दान मांगने का कारण समझाया कि युद्ध आरंभ होने से पूर्व युद्ध भूमि पूजन के लिए तीनों लोकों में सर्वश्रेष्ठ क्षत्रिय के शीश की आहुति देनी होती है, इसीलिए ऐसा करने के लिए वे विवश थे। बर्बरीक ने उनसे प्रार्थना की कि वे अंत तक युद्ध देखना चाहते हैं। श्री Krishna ने उनकी यह प्रार्थना स्वीकार कर ली। श्री Krishna इस बलिदान से प्रसन्न होकर बर्बरीक को युद्ध में सर्वश्रेष्ठ वीर की उपाधि से अलंकृत किया। उनके शीश को युद्ध भूमि के समीप ही एक पहाड़ी पर सुशोभित किया गया, जहां से बर्बरीक संपूर्ण युद्ध का जायजा ले सकते थे। फाल्गुन माह की द्वादशी को उन्होंने अपने शीश का दान दिया था। इस प्रकार वे शीश के दानी कहलाए। महाभारत युद्ध की समाप्ति पर पांडवों में ही आपसी विवाद होने लगा कि युद्ध में विजय का श्रेय किसको जाता है। श्री Krishna ने उनसे कहा, बर्बरीक का शीश संपूर्ण युद्ध का साक्षी है, अतएव उससे बेहतर निर्णायक भला कौन हो सकता है। सभी इस बात से सहमत हो गए और पहाड़ी की ओर चल पड़े।
वहां पहुंचकर बर्बरीक के शीश ने उत्तर दिया कि श्री Krishna ही युद्ध में विजय प्राप्त कराने में सबसे महान पात्र है। उनकी शिक्षा, उपस्थिति, युद्ध नीति ही निर्णायक थी। उन्हें युद्ध भूमि में सिर्फ उनका सुदर्शन चक्र घूमता हुआ दिखाई दे रहा था, जो शत्रु सेना को काट रहा था। श्री Krishna वीर बर्बरीक के महान बलिदान से काफी प्रसन्न हुए और वरदान दिया कि कलयुग में तुम श्याम नाम से जाने जाओगे, क्योंकि उस युग में हारे हुए का साथ देने वाला ही श्याम नाम धारण करने में समर्थ है। खाटू गांव एक महत्वपूर्ण धार्मिक स्थल है जो कि सीकर सिटी से तैंतालीस किलोमीटर और रिंगस गांव से सत्रह किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। सीकर जिला धुंधार क्षेत्र के राजस्थान राज्य में आता है। श्री खाटू श्याम जी का मंदिर जोधपुर जिले से तीन सौ अड़तालीस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। आप सभी श्री श्याम प्रेमियों एवं भक्तजनों पर श्री खाटू श्याम बाबा की अपार कृपा बनी रहे, ऐसी शुभकामनाएं। कृपया हमारे चैनल Kusum Deora को लाइक एवं Subscribe करें। धन्यवाद। जय श्री खाटू श्याम जी रिसा।